भाई एजाज खान पवित्रा पुनिया के मटर पनीर बन चुके हैं। अब मटर पनीर कैसे बन गए हैं ये हमें समझ नहीं आ रहा है, लेकिन आपको भी आ, शायद समझ नहीं आ रहा होगा। चलिए बता देती हूँ इस वीडियो के अंदर। Hello this is Lisa Gangwani. Pavitra और एजाज के फैंस जो हैं, यानी कि पविजाज फैंस जो हैं, वो अपने स्टार्स पर इस तरीके से प्यार लुटाते हैं कि एक को मटर पनीर बना देते हैं तो दूसरे को बना देते हैं शेफ। क्या है खबर? तो दरअसल ऐसा हुआ कि पवित्रा फैंस ने एजाज खान से भरा हुआ मटर पनीर का बोल बना दिया, जिसमें वो कह रहे हैं कि ये मटर पनीर गर्म है क्योंकि इसमें एजाज है और एजाज बड़े ही हॉट हैं। जिसके बाद पवित्रा और एजाज जब मिले तो उन दोनों के बीच में इस चीज़ को लेकर चर्चा हुई और पवित्रा अपनी हँसी नहीं रोक पा रही थी ये बात सोच सोच कर, तो एजाज ने उन्हें हँसते हुए कैप्चर कर लिया। हँसते हुए कैप्चर किया और ये बोल रहे हैं कि जब उन्होंने सुना और उनको याद आया that I am being called matar paneer of Pavitra, तो उनकी कुछ इस तरीके से हँसी निकली। उसके बाद उन्होंने एक और वीडियो शेयर किया जिसमें पवित्रा और जोर से हंस रही हैं अपनी ही हँसी को देखकर, यानी कि मटर पनीर सुनकर, मटर पनीर एजाज को जानकर जो है वो हँसी, के बाद उसी हँसी को देखकर वो दोबारा हँसी और और जोर से हँसी और इस चीज को एजाज कैप्चर करके खुद हंसने लगे। तो इन दोनों के बीच की जो बॉन्डिंग है, मटर पनीर हो या कुछ भी हो, जिसकी वजह से इनके बीच की बॉन्डिंग नजर आ रही है, we are really loving it कि किस तरीके से इन दोनों के बीच में काफी अच्छी अंडरस्टैंडिंग ग्रो हो रही है, ये क्यूट से मोमेंट्स ग्रो हो रहे हैं, एक दूसरे को देखकर जो है दोनों एक दूसरे को निहारते रहते हैं। पवित्रा की भी अगर आप स्टोरी देखें तो उसमें वो एजाज खान को निहार रही हैं। तो वही ये दोनों जो है एक परफेक्ट कपल की तरह सामने निकल कर आ रहे हैं। बिग बॉस में सिलसिला शुरू हुआ इनके प्यार का, अभी तक जारी है और हम तो चाहते हैं कि ये लोग जल्दी से शादी कर लें। बताते हैं कि दिसंबर में पवित्रा एजाज की शादी की खबरें जो आ रही थी उसके ऊपर पवित्रा ने फाइनली ये बोल दिया था कि भाई मुझे अभी पैसे कमाने हैं, I am focusing on my career, पिछला साल कड़की में निकल गया, इस साल पैसे कमा लेने दो। तो भाई यहाँ पर दिसंबर वेडिंग पर भी सवाल खड़े हो गए हैं, लेकिन जिस तरीके से ये दोनों स्ट्रांगली अपने रिलेशनशिप में जा रहे हैं, वी रियली विश कि ये लोग जल्दी ही शादी कर लें। क्या कहना चाहेंगे पवित्रा और एजाज के बारे में, जरूर लिखिए कमेंट सेक्शन में। बाकी हमारे साथ जुड़े रहिए और भी खबरें हैं लगातार इसी तरीके से आप तक पहुंचाते रहेंगे।